मेरे प्यारे बच्चों, hello and welcome to this video. इस वीडियो में हम क्लास टेंथ के history के चैप्टर टू यानी Nationalism in India को पढ़ रहे थे और इस वीडियो में हम आगे बढ़ते हुए previous year question based notes तैयार करेंगे। आपके वीडियो में स्लाइड में जो भी नोट्स के पॉइंट्स आएंगे आप उसे वीडियो पॉज करके लिख ज़रूर लीजिएगा। तो चलिए इस सेशन की शुरुआत करते हैं। आज हम दो टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं बच्चों। पहला टॉपिक हमारा होने वाला है Gandhi's idea of Satyagraha. Basically हम ये जानेंगे कि Satyagraha का क्या मतलब है, Satyagraha के पीछे क्या आइडिया था गांधी जी का। और जो दूसरा टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं Satyagraha movement in the different part of country organised by Mahatma Gandhi. तो दूसरा टॉपिक इससे रिलेटेड है कि जो Satyagraha मूवमेंट्स हुए थे जब Mahatma Gandhi ने इसकी शुरुआत की थी चंपारण से, तो शुरुआत में कौन-कौन से Satyagraha जो इम्पोर्टेंट हैं जिसके, जिसमें गांधी जी ने लीडरशिप दी थी, उनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, उसके प्लेस को देखेंगे, मैप भी हम देखेंगे कि मैप में वो पर्टिकुलर जगह India में कहाँ है, और उसके काउज को भी समझेंगे कि उसका क्या कारण था। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो प्यारे बच्चों, जो हमारा पहला टॉपिक है कि Ideas of Satyagraha, या हम कह सकते हैं कि what was Satyagraha according to Gandhi ji. तो इससे जो हमारे क्वेश्चंस एग्जाम में आ सकते हैं वो बस एक ही एक टाइप का ही क्वेश्चन बनता है इससे बेसिकली, और वो क्वेश्चन कॉमनली ये हो सकता है कि what were the ideas of Satyagraha according to Gandhi ji. अब देखो बच्चों, जब गांधी जी साउथ अफ्रीका में थे तब बहुत ही ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे जॉन रस्किन्स और लियो टॉल्स्टॉयल्स के राइटिंग से, और उनसे ही इन्होंने, उनको, उनसे ही इनको इंस्पिरेशन मिली थी Satyagraha की या सिविल डिसोबीडियंस की। बेसिकली इस टॉपिक के अंदर हम ये जानने का कोशिश करेंगे कि Satyagraha क्या है, Satyagraha के डेफिनेशन को समझेंगे और गांधी जी के अकॉर्डिंग Satyagraha के क्या मायने हैं उसको समझना है। तो बेसिकली देखो, जब गांधी जी साउथ अफ्रीका में थे तो उन्होंने बहुत ही सक्सेसफुली इस Satyagraha को या सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, जिसको हम पैसिव रेसिस्टेंस भी बोलते हैं, पैसिव इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें जो है बहुत ही सिविलाइज्ड तरीके से जो ऑपरेसर है, जो अत्याचारी, जो दमनकारी है, उसके अगेंस्ट जो है प्रोटेस्ट किया जाता है। तो हम कह सकते हैं कि बहुत ही सिविलाइज्ड मैनर में प्रोटेस्ट होता है। अब इससे जो क्वेश्चन आता है वो हमारा कि what were the ideas of Satyagraha according to Gandhi ji. अब इसके आंसर में जो आप लिखोगे उसको आप नोट डाउन भी करते हुए चलना। तो आप इसके आंसर के पहले पॉइंट में लिखोगे कि Satyagraha means request for truth, it put emphasis on truth. तो Satyagraha का जो लिटरल मीनिंग है सत्य के लिए आग्रह करना, यानी requesting for the truth. Second point में आप लिखोगे it says that no physical force और violence is needed against the oppressor if the cause of a struggle is for establishment of truth. तो जो ऑपरेसर है यानी जो दमनकारी है, जो अत्याचारी है, उसके खिलाफ आपको फिजिकल जो फोर्स होता है, यानी कि लड़ने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी फिजिकली। आप अगर आपका जो काउज है वो ट्रुथ के लिए है, यानी आप जिसके लिए लड़ रहे हो, जिस चीज़ के लिए आप स्ट्रगल कर रहे हो वो सत्य है, तो फिर आप जीत जाओगे। और आप कैसे जीतोगे? तो नेक्स्ट पॉइंट में लिखते हैं कि a Satyagrahi can win any battle with non violence by appealing to the conscience of oppressor about the truth. तो ये जंग एक सत्याग्रही ऐसे जीत सकता है कि जो दमनकारी है, जो अत्याचारी है, उसके अंतरात्मा को अगर वो अपील कर दे कि जिस चीज़ के लिए वो स्ट्रगल कर रहा है वो सत्य है, वो ट्रुथ है, तो फिर उसकी जीत निश्चित है। और जो हमारा लास्ट पॉइंट है, फोर्थ पॉइंट, उसमें आप लिखोगे कि Mahatma Gandhi believed that dharma of non violence can unite Indians against Britishers. और ये बहुत इंपॉर्टेंट भी है, शॉर्ट टाइप क्वेश्चन में ये आ सकता है कि why Mahatma Gandhi choose Satyagraha और non violence as the weapon against Britishers. तो उसका कारण ये था कि Mahatma Gandhi को लगता था कि Satyagraha या कह सकते हैं कि नॉन वायलेंस एक ऐसा वेपन है जो इंडियंस को यूनाइट कर सकता है माइटी ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट। तो ये जो चार पॉइंट्स है, अगर आप इसको लिखते हो तो आपको मिलेंगे फुल मार्क्स। आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट जो हमें पढ़ना है वो पढ़ना है कि Mahatma Gandhi जब India आए थे तो Satyagraha के कौन-कौन से मूवमेंट्स उन्होंने India में चलाए थे। लेकिन उससे पहले हमें ये जान लेना ज़रूरी है कि Mahatma Gandhi India आए कब थे। देखो बच्चों, Mahatma Gandhi India फाइनली कह सकते हैं साउथ अफ्रीका से फाइनली India आए थे नाइन जनवरी 1915, 9 जनवरी 1915 को। इस दिन को कोमेमोरेट करने के लिए हम लोग एन आर आई डे, जिसे हम नॉन रेसिडेंट इंडियन डे भी बोलते हैं, उसे उसको ऑब्जर्व किया जाता है। और आप लोगों को ये ईयर याद होना चाहिए 1915, Gandhi ji, Mahatma Gandhi return to India from South Africa in 1915। 1915 में India आने के बाद 1916 तक उन्होंने पूरे India का टूर किया था अपने पॉलिटिकल मेंटर गोपाल कृष्ण गोखले के कहने पर। और 1916 में लखनऊ सेशन में उनकी मुलाकात होती है चंपारण के एक पीजेंट से जिनका नाम था राजकुमार शुक्ला, और उनके इनविटेशन पर वो आते हैं चंपारण। और चंपारण में पहला Satyagraha यानी भारत में Mahatma Gandhi का पहला Satyagraha लॉन्च होता है। अब आपके जो भी पॉइंट्स बनेंगे इससे उसको आप लोग लिखते चलेंगे। चंपारण Satyagraha 1917, बच्चों इसमें आप लिखेंगे Gandhi ji led the peasant movement in Champaran district of Bihar against the oppressive Tinkathia plantation system of indigo. देखो दरअसल क्या था कि चंपारण में एक सिस्टम था प्लांटेशन का, इंडिगो प्लांटेशन का, जिसको तीन कठिया कहते थे। अब ये सिस्टम ये था कि जो 20 कट्ठा, कट्ठा आप सभी को पता होगा कि मेजरमेंट का एक यूनिट होता है, तो 20 कट्ठे का अगर प्लॉट है, जिसे एक बीघा भी कहते हैं, तो उसमें तीन कट्ठा यानी कि 20 में जो तीन कट्ठा होगा उस पर कंपलसरी होती थी इंडिगो की फार्मिंग करना, उसकी खेती करना, ये कंपलसरी था। तो ये इससे क्या था कि काफ़ी नुकसान होता था पीजेंट्स को और काफ़ी सफ़र करना पड़ता था। और इसके अगेंस्ट ये लोग शुरू से बहुत टाइम से जो है स्ट्रगल कर रहे थे, लेकिन इनको लीडरशिप की ज़रूरत थी, तो गांधी जी को इन्वाइट किया गया, गांधी जी वहाँ पहुँचे, उन्होंने अपनी लीडरशिप दी और उसके बाद agrarian committee, Champaran agrarian committee बनी, जिसकी रिपोर्ट आने के बाद तिनकठिया सिस्टम को एबोलिश कर दिया गया। और ये भारतीयों की पहली मोरल विक्ट्री थी और इसने प्रूव कर दिया कि जो Satyagraha है वो भारतीयों के लिए एक बहुत ही कारगर वेपन है और ये इंडियंस की पहली मॉरल विक्ट्री थी। पहले हम लोग देख लेते हैं मैप में बच्चों की चंपारण है कहाँ पे।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये है हमारा प्यारा भारत और इस भारत के मैप में ये है बिहार। इसको अगर मैं जूम कर दूँ थोड़ा सा तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पे है हमारा चंपारण। तो मैप में अगर आपको आए कि चंपारण लोकेट करना तो आप इस पॉइंट पे चंपारण को लोकेट कर देंगे। वेल, आगे बढ़ते हैं। चंपारण में Satyagraha का सक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट करने के बाद Mahatma Gandhi पहुंचते हैं गुजरात के खेड़ा डिस्ट्रिक्ट में। यहाँ पे जो समस्या थी, यहाँ पे जो डिमांड थी वो भी पीजेंट्स की ही थी। यहाँ पे जो स्ट्रगल था वो पीजेंट्स का ही था, लेकिन उनका डिमांड थोड़ा डिफरेंट था। इनका डिमांड ये था कि जो क्रॉप फेलियर के कारण, आपको पता है कि 1914 से 1918 तक वर्ल्ड वॉर वन चला था, तो उसके बाद जो है कुछ कंडीशंस ऐसे बन गए कि भारत में बड़े स्तर पे क्रॉप फेलियर्स हुआ, जिसके कारण जो खेड़ा डिस्ट्रिक्ट के जो किसान थे वो रेवेन्यू रिलैक्सेशन की डिमांड कर रहे थे, यानी कि लगान माफ़ी की डिमांड कर रहे थे। और जो ज़मींदार थे, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी, उन्होंने लगान बिल्कुल भी माफ़ नहीं किया था और इसके खिलाफ ये लोग स्ट्रगल कर रहे थे। गांधी जी पहुंचते हैं खेड़ा और अपने लीडरशिप के अंदर, और यहाँ पे भी जो है गांधी जी पीजेंट्स की डिमांड को ब्रिटिशर्स से मनवा लेते हैं और यहाँ पे भी उनके Satyagraha को एक जीत मिलती है। तो सबसे पहले खेड़ा Satyagraha के डेट के बारे में हम देख लेते हैं कि एनसीईआरटी में लिखा हुआ है 1917, लेकिन इसका डेट आप लोग सही लिख लेंगे 1918, खेड़ा Satyagraha मार्च 1918। Gandhi ji organise a Satyagraha movement for peasants of Kheda district of Gujarat, demanding revenue relaxation due to crop failure. इसको आप लोग खासा हाईलाइट करके याद रखेंगे, डिमांडिंग रेवेन्यू रिलैक्सेशन, यानी खेड़ा के जो पीजेंट्स हैं उनका डिमांड था for the revenue relaxation due to the crop failure. अब हम लोग देख लेते हैं कि खेड़ा है कहाँ मैप में। तो बच्चों ये देख सकते हो आप कि ये है हमारा प्यारा भारत, ये है हमारा गुजरात, और गुजरात के इस पर्टिकुलर पॉइंट पे है खेड़ा। तो आपको खेड़ा अगर पूछा जाए कहाँ है तो आप लोकेट कर दोगे कि यहाँ है खेड़ा। अब खेड़ा के बाद हम लोग चलते हैं अहमदाबाद। अहमदाबाद स्पेशल इसलिए भी है क्योंकि अहमदाबाद में पहली बार गांधी जी ने India में हंगर स्ट्राइक किया था। अहमदाबाद में कॉटन मिल वर्कर्स जो हैं वो स्ट्राइक पर थे क्योंकि वो लोग अपने वेजेस में हाइक की डिमांड कर रहे थे। इनसे पहले मतलब कुछ टाइम पहले उन लोगों को प्लेग, प्लेग में बोनस मिला करता था जिसे बंद कर दिया गया था और उसी के अगेंस्ट वो लोग उसको दोबारा से, अ, उसकी डिमांड कर रहे थे। तो गांधी जी यहाँ पहुँचते हैं, उन्होंने इस स्ट्राइक को सपोर्ट किया और कॉटन मिल वर्कर से कहा कि आप लोग वेज हाइक की मांग करो, लेकिन 35% वेज हाइक की मांग करो। और ये मांग लेके ये लोग भिड़ जाते हैं जो, अ, मिल मालिक होते हैं, जो मिल के जो, अ, ओनर्स होते हैं उनके खिलाफ। और यहाँ पे भी गांधी जी के इस एक्सपेरिमेंट को जो है वो विक्ट्री मिलती है, जीत मिलती है। तो अहमदाबाद सबसे पहले आप लोग देख लें कि ये है कहाँ, और यहाँ पे जो है ये पीजेंट्स नहीं थे, ये मिल वर्कर थे। तो अहमदाबाद की लोकेशन ये है गुजरात और ये है हमारा अहमदाबाद। तो यहाँ हमने खेड़ा देखा था और यहाँ है गुजरात में अहमदाबाद।
अब हम लोग हेडिंग देंगे अहमदाबाद मिल स्ट्राइक और इसके अंडर हम लोग लिखेंगे Gandhi ji in support of cotton mill workers who were demanding wage hike went on hunger strike in the Ahmedabad of Gujarat. तो अहमदाबाद मिल स्ट्राइक 1918 और यहाँ पे पहली बार गांधी जी ने हंगर स्ट्राइक किया था, तो इसको आप मेंशन कर लेंगे। प्यारे बच्चों, तो ये वीडियो यहीं तक था इस टॉपिक में, और इस दोनों टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन आपको आएंगे एग्जाम में, अब आप इजीली कर पाएंगे। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे और हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे Anarchical and Revolutionary Crimes Act 1990, famously known as Rowlatt Act 1919, उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में जलियांवाला बाग और खिलाफत इशू, इन सब चीज़ों पे को भी हम लोग कवर करेंगे और सारे सारे टॉपिक्स को हम लोग सिर्फ और सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के बेस पे पढ़ेंगे और नोट्स तैयार करेंगे ऐसा ताकि हमारे एग्जाम्स में अच्छे नंबर आए। इसके अलावा जो भी रिलेटेड डाटा होगा जो आपके एनसीईआरटी में नहीं मेंशन है और आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी आपको जानना चाहिए फॉर द क्यूरियोसिटी, मैं आपको बताते हुए चलूँगा। तो till then keep learning, keep growing, God bless you all.